हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Chemistry Ncert में आपका Chapter-4 चल रहा है न्यू एनसीईआरटी के हिसाब से। पुरानी एनसीईआरटी के हिसाब से आप देखोगे बच्चों तो चैप्टर आपका 8 चल रहा है। आज जो है हमारा टॉपिक है डी ब्लॉक के तत्वों का धात्विक गुण। हम एक ही गुण के बारे में चर्चा करते हैं, इसके पीछे का रीजन क्या होता है ताकि उसको हम डीप में समझा सकें। जैसे इसके पहले हमने परमाणु त्रिज्या और आणविक त्रिज्या का स्पष्टीकरण किया था, हो सकता है आप लोगों ने देखा होगा। जो हमारा Chapter-4 है ना न्यू एनसीईआरटी के हिसाब से, पुराने एनसीईआरटी में भैया चैप्टर 8 है, बीच के 3 चैप्टर हट गए हैं तो आपका ये चैप्टर भी थोड़ा सा इधर उधर हो गया। जैसे चैप्टर 7, चैप्टर 5, चैप्टर 6, ये 3 चैप्टर बीच के हट गया, चैप्टर 1 भी हट गया, इसलिए 4 चैप्टर कंप्लीट यहाँ से हटा है, इसलिए चैप्टर ये 4 है। तो यहाँ पर हम डी ब्लॉक के तत्वों के बारे में विशेष अध्ययन करते हैं इस चैप्टर में। सबसे पहले हमने डी ब्लॉक के तत्वों का वर्गीकरण देखा कि डी ब्लॉक के तत्वों को 4 भागों में बांटा गया है। 4 भाग में कौन-कौन सा, एक आपका three D, four D, five D और सिक्स डी। और डी ब्लॉक के तत्व जो बच्चों आपको पता होगा कि एस और पी के मध्य में है, है ना, और ये लगभग लगभग धात्विक गुण दर्शाता है। इसके पीछे का रीजन ये है कि इसमें क्या होता है, बंध बनाने की क्षमता होती है, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण विद्युत का चालन होता है। देखिए, ऐसे पदार्थ जिनमें इलेक्ट्रॉन का चालन ना हो सके, विद्युत का वो कुचालक हो, वो धातु हो ही नहीं सकता। और डी ब्लॉक के एलिमेंट्स में क्या होता है, अयुग्मित डी इलेक्ट्रॉन या बाह्यतम कोश के अयुग्मित एस ब्लॉक के कक्षक, वो आपके बच्चों अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण इलेक्ट्रॉन के संवहन से धारा का वहन होता है, और धारा का वहन मतलब धारा बहता है, इसलिए विद्युत का वो सुचालक हो जाता है। इस प्रकार से ऊष्मा का भी सुचालक हो जाता है, इसलिए वो आपके संक्रमण धातु के नाम से जाने जाते हैं, इसलिए इनको हम धातु बोलते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि ये हमारा एस है और इधर हमारा पी और बीच में बेचारा d होता है। d को बीच में रखते हैं और पी बाजू में रहता है, ठीक है, और एस भी हमारा कुछ इधर ही रहता है, ठीक, इधर ऐसा कुछ एलिमेंट। ये आपका ये एक रूपरेखा है, यहाँ पर आपका पी है, यहाँ पे d है और यहाँ पर आपका बच्चों आपको सबको पता होगा कि एस में पूरे के पूरे धातु हैं और यहाँ धातु भी हैं, कुछ उपधातु भी हैं और अधातु भी हैं, ठीक है। मतलब पी में धातु, उपधातु और अधातु, और d में बच्चों आपके धातु ही हैं। यहां पर एस से थोड़ा सा धात्विक गुण कम पाया जाएगा, ऐसा नहीं होता, प्रबल धातु हम नहीं कह सकते, क्योंकि ये जो एस ब्लॉक में हमारे पास दो समूह हैं, एक क्षारीय समूह और एक क्षारीय मृदा समूह, तो ये प्रबल धातु होते हैं। जो हमारे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं उतना प्रबल नहीं होंगे एस ब्लॉक की अपेक्षा, लेकिन यहाँ पर तो हम कह ही सकते हैं कि ये जो डी ब्लॉक है ये धात्विक गुण दर्शाएगा। और धात्विक गुण को दर्शाने का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने से इलेक्ट्रॉन का संवहन होता है और धारा बहती है। एग्जाम्पल के तौर पर आप कोई भी एलिमेंट ले लो, जैसे मैं कहता हूं स्कैंडियम की बात करूं, स्कैंडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है 21। इसका बच्चों इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालूं तो one S two, two S two, two P six, ठीक है, फिर आपका three S two, three P six हो जाएगा, फिर आपका फोर एस टू और थ्री डी वन। अब ये जो आपका डी कक्षक है ना, इसके ऑर्बिटल्स में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। कहने का मतलब डी कक्षक अर्थात डी में जितने भी कक्षक हैं तो भाई एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो डी में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण यदि मैं यहाँ पे इसके कक्षक का निर्माण करूं तो इसमें पांच कक्षक होते हैं बच्चों। कितने कक्षक होते हैं? पांच कक्षक। तो एक ही इलेक्ट्रॉन है और ये एस में भी आपका एक दो इलेक्ट्रॉन है। यदि ये अयुग्मित होगा तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यदि ये जंप करेगा तो बहुत जाएगा तो डी में जाएगा, तो डी में दो अयुग्मित हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम ये चीज देखें, ये एक्साइटेड स्टेट में है कि इलेक्ट्रॉन उत्तेजित हुआ तो, तो इसमें डी डी संक्रमण हो जाता है। डी और डी के बीच जो बंध बनता है वो आपका सहसंयोजी बंध बनता है, मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान कर लें या दो दो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान कर लें। अब इन्हीं इलेक्ट्रॉनों के संचरण के कारण ये विद्युत का चालन करते हैं और इसी प्रकार ऊष्मा का चालन करते हैं, और इसी कारण से इसे हम कह सकते हैं कि डी ब्लॉक के तत्वों में धात्विक गुण पाया जाता है। अब जैसा कि मैंने कहा कि भाई जो डी ब्लॉक में है वो बाह्यतम कोश में, यदि बाह्यतम कोश की मैं बात करूं तो बाह्यतम कोश में एक या दो ही इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। जैसे इसका मैं इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, पहले कोश में दो, फिर आपका आठ, देखो पहले कोश में दो, फिर दूसरे में आपका आठ, फिर तीसरे में आप लोग देखो तीसरे में कितने हैं, छह सात आठ आठ एक नौ, ठीक है। और फिर बच्चों इसमें आप देखो इसमें फोर एस, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है। अब इस प्रकार से कुछ है, कुछ इस प्रकार से है। अब आप देखो कि भाई साहब दो आठ नौ दो, बाह्यतम कोश में दो इलेक्ट्रॉन है। ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये प्रबल बंध बनाते हैं। क्या बनाते हैं? प्रबल बंध, जिसे हम धात्विक बंध के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये जो परमाणु हैं ये धातु परमाणु हैं और इनके बीच जो बंध बनता है वो धात्विक बंध बनता है, और बंध एकदम प्रबल होता है बच्चों, इसीलिए ये एकदम कठोर भी होते हैं, ठीक है। साथ में आपका जो बाह्यतम कोश का एस कक्षक का इलेक्ट्रॉन है तो वो प्रबल बंध बनाएगा। और जो आपका डी, यहाँ पे जो आपके पास मैंने कहा कि डी में आपका एक इलेक्ट्रॉन जाता है, जो नौ इलेक्ट्रॉन है जिसमें से यहाँ पे दो और छह हो गया, डी में एक, तो इसमें भी डी और डी के बीच संक्रमण पाया जाता है, मतलब डी और डी के बीच भी बंध पाया जाता है, जिस बंध के कारण ये सहसंयोजी बंध के कारण ये प्रबल बंध बनाते हैं और एकदम कठोर पाए जाते हैं।
और कठोर हैं। इनका जो परमाणु है अत्यंत पास पास होगा, बहुत ही अत्यंत पास पास होकर के मिले बन, मिलकर बने होंगे, ठीक है। इनके बीच आकर्षण बल ज्यादा होगा, इसी कारण से इनका घनत्व भी ऊंचा होगा, इनका गलनांक भी ऊंचा होगा और क्वथनांक भी ऊंचा होता है। तो ये सब चीज इसका प्रॉपर्टी है बच्चों, ठीक है, इसका प्रॉपर्टी है। इसके पीछे रीजन मैं समझा रहा हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है। सभी संक्रमण धातु तत्व धातुएं हैं, मतलब सभी के सभी धातु पाए कहलाते हैं। उनकी धात्विक चमक भी पाई जाती है, उच्च घनत्व भी पाई जाती है, उच्च गलनांक तथा क्वथनांक भी पाई जाती है, आघात वर्धनीयता तथा तन्यता भी होती है। इनमें उच्च तनन शक्ति, कठोरता, भंगुरता होती है। ये विद्युत और ऊष्मा के सुचालक होते हैं। यदि आपसे कोई धातु की परिभाषा पूछे तो आप बस यही बोलेंगे कि ऐसा कोई भी पदार्थ जो ऊष्मा और विद्युत का चालन करता हो तथा, तथा जिनमें आघात वर्धनीयता और तन्यता का गुण पाया जाता है उसे हम धातु कहते हैं। इनका प्रॉपर्टी है एक प्रकार से। कोई सीधा यदि कोई कह दे कि एकदम सटीक परिभाषा बताओ तो वो सटीक परिभाषा आपको नहीं मिलने वाला। ये गुणों को ही हम परिभाषा में तौल देते हैं, ठीक है। इनका गुण है, धातु का एक गुण है, धातु के एक लक्षण से पहचानते हैं। हमारी कोई परिभाषा पूछे तो हम, हमारी कोई परिभाषा नहीं है, लेकिन हमारे लक्षण से कोई बोले कि हाँ सर का ऐसे ऐसे लक्षण है, ऐसे दिखते हैं, उनके बात करने से ऐसा स्वभाव है, तो हमको पहचान जाएंगे, ठीक है। हमारा रंग कैसा, हमारा रूप कैसा है, तो हमें लोग पहचान जाएंगे। हमारे बात की शैली क्या है, हमारा ग्रेजुएशन क्या है, हमने क्या पढ़ाई कर रखा है, हमने हमारी क्या क्वालिफिकेशन है, हम क्या जॉब करते हैं, ये सब चीजें बच्चों यदि हमारे अंदर यदि गुण है तो उसके आधार पर कोई व्यक्ति पहचान सकता है। लेकिन कोई डीप में पूछे कि शिव सर की परिभाषा बताओ तो परिभाषा गुणों के आधार पर देंगे। ऐसे ही किसी भी परमाणु के धातु होने का प्रमाण उसके गुण के आधार पर की जाती है। सबसे पहला गुण देखा जाता है ऊष्मा और विद्युत का सुचालक। तो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स में डी ऑर्बिटल्स में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, इस कारण से इसमें कहीं ना कहीं, और जो एस में इलेक्ट्रॉन होते हैं एक बाह्यतम कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन, वो धात्विक बंध बनाते हैं। और इन्हीं धात्विक बंध बनने से डी डी कक्षकों में जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण इनमें जो डी डी संक्रमण पाया जाता है, अर्थात डी डी सहसंयोजी जो बंध बनता है, इस कारण से ये बच्चों ये आपके उच्च गलनांक क्वथनांक रखते हैं, आघात वर्धित तन्यता होती है, ठीक है, और इसे ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं, उच्च, तनन शक्ति होती है, कठोरता भी पाया जाता है। इस कारण से हम कहते हैं डी ब्लॉक के तत्वों में धात्विक गुण पाया जाता है, ठीक है। इसका स्पष्टीकरण यहां पर आप लोग देखेंगे कि संक्रमण धातु में तुलनात्मक रूप से कम आयनन ऊर्जा होती है। इसमें बाह्यतम ऊर्जा स्तर के एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाह्य ऊर्जा स्तर मतलब बाहर वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसके कारण से जिसके कारण से धात्विक बंध बनाते हैं। आयनन ऊर्जा का मतलब क्या होता है? किसी परमाणु से कम ऊर्जा पे वो इलेक्ट्रॉन निकाला जा सके। आयनन ऊर्जा है, होता क्या है कि मान लीजिए बाह्यतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं तो जो ऊर्जा लगती है उसे उसका आयनन ऊर्जा कहते हैं। तो आयनन ऊर्जा का मतलब कम मात्रा में ये ऊर्जा, आ, मतलब कम ऊर्जा में, है ना, कम ऊर्जा में, यानी ऊर्जा का कम मात्रा है फिर भी इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण कर देता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाता है, इसलिए आसानी से बंध बनता है, धात्विक बंध बन जाता है और डीडी संयोजी सहसंयोजी भी बंध बन जाता है। इस प्रकार से बच्चों हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट्स है वो धात्विक लक्षण दर्शाता है। ये सब कारण है। इससे एक दो क्वेश्चन भी बन जाता है। आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, कोई बात नहीं है। इसका नोट्स लेना तो कॉन्टैक्ट नंबर मैं दे दूंगा, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। ये बच्चा आपका पहला क्वेश्चन है कि टाइटेनियम को आश्चर्यजनक धातु क्यों कहा जाता है। आश्चर्यजनक मतलब ज्यादा उपयोगी होगा, आश्चर्य की चीजें काम करेगा। जैसा पहला, यह कठोर और उच्च गलनांक वाली धातु है, कठोर होती है, गलनांक भी उच्च होता है, ठीक है। ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है, हाँ धातु है तो, तो होगा ही। संक्षारण प्रतिरोधी है, मतलब इतना जल्दी इसमें जंग वंग नहीं लगेगा भैया। इसका उपयोग टैंक, तोप, बंदूक और रक्षात्मक कवच बनाने के लिए किया जाता है, इसलिए टाइटेनियम आश्चर्यजनक धातु है। अब ये धात्विक गुण से ही संबंधित है, इसलिए क्वेश्चन लाया हूं। अब इस बार मैं यही करता हूं कि जो टॉपिक समझाऊं, जैसे मान लीजिए डी ब्लॉक के तत्वों का संक्रमण धातुओं का जो धात्विक गुण समझाया, इससे जो क्वेश्चन बनेगा दो ही क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपने समझा, दूसरा क्वेश्चन कमरे के तापक्रम पर एचजी द्रव है क्यों। एचजी का मतलब है बच्चों पारा, और पारा में डी डी जो आपका कक्षक होता है उसमें कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, पूर्ण रूप से भरा रहता है। अब जब पूर्ण रूप से भरा है तो डी डी संक्रमण नहीं होता है, मतलब सहसंयोजी बंध नहीं बनता है, दुर्बल धात्विक बंध, केवल एस वाला इलेक्ट्रॉन बंध बनाता है। धात्विक बंध बनाएगा ऐसा नहीं है, लेकिन दुर्बल धात्विक बंध बनाएगा, जिस कारण से उतना आकर्षण नहीं रहता इनके परमाणुओं के बीच, और जब आकर्षण नहीं रहेगा तो वो कठोर होगा नहीं, इसलिए वो हमेशा द्रव अवस्था में पाया जाता है। क्वेश्चन पाया जाता है, एक अपवाद है कि सभी तो कठोर हैं, लेकिन ऐसा कौन सा अपवाद है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। देखो ना भाई, स्टार्टिंग में ही पढ़ा आपने कि संक्रमण धातु सभी, मतलब संक्रमण जो तत्व हैं वो सभी धातु हैं, ये कठोर होते हैं, अगाधवर्धनीयता पाई जाती है, तन्यता पाई जाती है, उच्च गलनांक क्वथनांक, लेकिन यहाँ एचजी द्रव है यार, इनका उच्च गलनांक क्वथनांक कहाँ होगा? तो एचजी द्रव हो गया। इसके पीछे रीजन क्या है? डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन का ना होना, पूर्ण रूप से, मतलब डी में टेन इलेक्ट्रॉन होते हैं, पूर्ण रूप से दस इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, और जब दस इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरे हैं तो बच्चों कहां से वो बंध बनाएंगे बताओ ना? डीडी संक्रमण नहीं होगा, यानी सहसंयोजी बंध नहीं बनेगा, उतना ज्यादा प्रबल आकर्षण बल से नहीं बंधे हैं। इस कारण से हम कह सकते हैं कि ये कमरे के तापक्रम पर द्रव अवस्था में पाए जाते हैं। ठीक है, तो Hg में d कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते, जिसके कारण डीडी संक्रमण नहीं होता, जिससे इनमें अति दुर्बल धात्विक बंध होता है। इसी कारण कमरे के ताप पर यह द्रव अवस्था में पाया जाता है। तो दो क्वेश्चन भी बन जाता है आपके इस धात्विक गुण से। तो उम्मीद करता हूं ये दोनों क्वेश्चन आप तैयार कर लेंगे। एक एक टॉपिक में इस चैप्टर का समझाऊंगा, बिल्कुल निश्चिंत रहें। जितना बोर्ड लेवल के हिसाब से जरूरी है उतना मैं समझाऊंगा। आगे भाई आप लोग यदि और एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हो तो भविष्य में हो सकता पढ़ाऊं, लेकिन अभी फिलहाल इतना ही। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दो बच्चों। मिलते हैं ऐसे अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।